हेलो गाइस, इस सेशन में हम लोग देखेंगे types of HTML tags. तो यहाँ पे मैंने चार मेजर टाइप्स जो है ना वो tags की डिफाइन की हुई हैं, जो कि एक्चुअल में चार ही हैं और इनको हम लोग इस सेशन में जो है ना वो एलेबोरेट करेंगे। सो फर्स्ट पे है inline tags, block level tags, single tags and pair tags. अगर आपने प्रीवियस क्लास नहीं देखी तो आप इट्स अ हाईली रिकमेंड कि आप प्रीवियस क्लासेस देखें, और बिकॉज ऑफ मैं बहुत सारी रेफरेंसेस जो है ना वो अपनी प्रीवियस क्लासेस से दूंगा ताकि आपको बेहतर समझ आ सके। और अगर आपने प्रीवियस क्लासेस देखी होंगी तो आपको अच्छे से अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी, चीज़ों के साथ कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ आ जाएंगे। अगर आपने प्रीवियस क्लासेस नहीं देखी होंगी तो फिर थोड़ा सा आपके लिए जो है ना वो डिफरेंट डिफ़िकल्ट होगा। तो सबसे पहले देखते हैं इनलाइन Tags क्या होते हैं और ये ब्लॉक लेवल Tags क्या होते हैं। पिछले सेशन में हमने एक डॉक्यूमेंट क्रिएट किया था, ये वाला, और यही मैंने ओपन किया हुआ है। यहाँ पे हमने देखा था कि कुछ पेयर Tags होते हैं, जैसे कि ये यहाँ पे मैंने आपको बताया कि ये पेयर Tags जो होते हैं, पेयर Tags में क्या होता है कि ये एक इसका स्टार्टिंग tag होता है, एक उसका एंडिंग tag होता है। जिस लेवल पे tag को स्टार्ट किया जाता है उसी लेवल पे उसको क्लोज किया जाता है। आ, हम लोग क्या करते हैं, हम लोग ना एक पोस्ट क्रिएट करते हैं। मैं यहाँ से कुछ डमी टेक्स्ट जो है ना वो उठा लेता हूँ, लॉरेम इप्सम, और यहाँ से हम लोग कुछ डमी टेक्स्ट जो है ना वो ले लेते हैं, लाइक ये इतना ले लेते हैं, कॉपी, एंड यहाँ पे मैं पी के tag के अंदर इसको जो है ना वो पेस्ट कर देता हूँ। कंट्रोल एस सेव किया। अब देखें पेयर tag का क्या होता है कि पेयर tag ऐसे Tags होते हैं जो कि दो Tags होते हैं, एक उसका स्टार्टिंग tag होता है और एक उसका एंडिंग tag होता है। जो कंटेंट होता है उस tag का वो उन दोनों Tags के दरमियान में लिखा जाता है। जैसे ये मैंने यहाँ से ये एच वन स्टार्ट किया और यहाँ पे ये एच वन क्लोज कर दिया। इसी तरह से ये पी tag यहाँ से स्टार्ट किया और पी tag यहाँ पे क्लोज कर दिया। तो ये एच वन और ये पी tag जो हैं ये पेयर Tags हैं, ठीक है। अब जैसे ये टेक्स्ट एरिया है तो ये टेक्स्ट एरिया का मैं बीच वाला ये निकाल देता हूँ एट्रीब्यूट्स, ओके। तो ये टेक्स्ट एरिया मैंने यहाँ से स्टार्ट किया और यहाँ पे क्लोज कर दिया। इसी तरह से ये सिंगल tag है, ये बी आर और ये इनपुट। इसी तरह से <clears throat> पहले इसका व्यू ले लेते हैं, आफ्टर that मैं आपको ब्लॉक लेवल और इनलाइन Tags के बारे में भी बताता हूँ। इसका व्यू लेने के लिए हम लोग यहाँ पे आते हैं, रिफ्रेश करते हैं। एज यू कैन सी ये हमारा एच वन का जो कंटेंट है वो आ गया और ये हमारा पी tag का जो कंटेंट है वो आ गया और ये हमारा टेक्स्ट एरिया आ गया और इसी के साथ साथ हमारा ये वाला इनपुट फील्ड आ गया। ओके, तो ये तो हो गया। अब एक हम लोग यहाँ पे पी के tag के अंदर एक tag और लिखते हैं जिसे कहते हैं स्ट्रॉन्ग tag।
तो देखें, अगर मैंने ये स्ट्रॉन्ग tag जो है ये मैंने पी tag के अंदर स्टार्ट किया तो इसे मैं पी tag के अंदर ही क्लोज करूंगा। ऐसा नहीं होगा कि मैंने स्टार्ट यहाँ पे किया और मैं इसे क्लोज जो है ना वो पी tag से बाहर आके यहाँ पे करूँ, ऐसा नहीं होगा। पी tag के अंदर मैंने स्टार्ट किया तो पी tag क्लोज होने से पहले ही मैं इसे कहीं पे क्लोज करूँगा, यहाँ पे बेशक क्लोज कर दूँ, यहाँ पे कर दूँ, जहाँ पे भी क्लोज कर दूँ। तो जहाँ पे भी मैं इसको क्लोज कर दूंगा तो जो भी कंटेंट जो है पी tag के अंदर आएगा वो उस पे इस स्ट्रॉन्ग tag की जो फंक्शनैलिटी है या जो या जो स्टाइल है वो उस पर इम्प्लीमेंट हो जाएगा। कंट्रोल एस सेव किया, रिफ्रेश करते हैं। एज you can see जो कंटेंट हमारा, जो टेक्स्ट हमारा स्ट्रॉन्ग tag के अंदर है वो थोड़ा सा बोल्ड हो चुका है। ओके, और ये I hope so कि आपको समझ लगी होगी कि हमने जो भी tag जिस लेवल पे हमने स्टार्ट करना है उसी लेवल पे उसे क्लोज भी करना है। अब देखते हैं ये इनलाइन Tags क्या होते हैं और ब्लॉक लेवल Tags क्या होते हैं। अब अगर हम लोग यहाँ पे देखें, ये हमने एच वन डिफाइन किया यहाँ पे, उसके फौरन बाद हमने ये पी tag स्टार्ट किया। तो देखें यहाँ पे ऑटोमेटिकली एक लाइन ब्रेक हो चुकी है, मींस के ये एच वन का कंटेंट है और पी tag का जो कंटेंट है वो उसके बिल्कुल नीचे आ रहा है। इसका मतलब क्या है कि ये जो एच वन है ये एक ब्लॉक लेवल tag है। अगर ये इनलाइन tag होता या ये दोनों जब इनलाइन Tags होंगे जो हम लोग साथ साथ लिखेंगे, मिसाल के तौर पर ये tag भी जो है ना वो इनलाइन हो और ये tag भी इनलाइन हो, तो फिर ये लाइन ब्रेक नहीं होगी, उसके सीधा आगे जो है ना वो कंटेंट आ जाएगा। ठीक है, जो ब्लॉक लेवल tag होता है वो पूरी विड्थ यूज़ करता है, मतलब ये एच वन है, ये यहाँ पे इसका ये टेक्स्ट आ रहा है एच वन का, तो ये पूरी विड्थ यूज़ करेगा। ठीक है, पूरी विड्थ यहाँ तक, ये यहाँ तक यूज़ करेगा। अगर हम लोग चाहें तो इसको हम लोग इनलाइन कर सकते हैं with the help of its attributes और सी एस एस और any other things. So but अभी के लिए हमें समझना ये है कि HTML में इनलाइन Tags और ब्लॉक लेवल Tags क्या होते हैं। ब्लॉक लेवल Tags वो Tags होते हैं जो कि पूरी विड्थ यूज़ करते हैं, जहां पे भी आप उसे डिफाइन कर दो। जबकि इनलाइन Tags क्या होते हैं, वो विड्थ यूज़ नहीं करते, जहां पे आपने उसे डिफाइन कर दिया उस, उससे आगे वो स्टार्ट हो जाते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे ये स्ट्रॉन्ग tag यूज़ किया, ठीक है, अब इस स्ट्रॉन्ग tag को हम लोग अबव दी पी tag जो है ना वो लिख लेते हैं। जैसे मैंने यहाँ से इसको कट कर लिया, ठीक है, अब हम लोग क्या करते हैं कि इसको पी tag से ऊपर जो है ना यहाँ पे लिख देते हैं। हमने एच वन tag स्टार्ट किया, क्लोज किया, उसके बाद हमने स्ट्रॉन्ग tag स्टार्ट किया, क्लोज किया, उसके बाद हमने पी tag स्टार्ट किया एंड क्लोज किया एंड सो ऑन। रिफ्रेश करते हैं, देखें अब हम लोग चाहते हैं कि ये वाला जो टेक्स्ट है ये यहाँ पे आ जाए, तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसको हमने इनलाइन tag जो है ना वो करना है पी को। तो पी यहाँ पे हम लोग आते हैं, इसमें एट्रीब्यूट ऐड करते हैं, हम लोग कहते हैं स्टाइल, स्टाइल का एट्रीब्यूट ऐड किया हमने, हम कहते हैं डिस्प्ले, और डिस्प्ले हम लोग क्या कहते हैं इनलाइन।
कंट्रोल एस से सेव किया, रिफ्रेश करते हैं। एज यू कैन सी कि ये हमारा जो टेक्स्ट है वो ऊपर आ चुका है, बट इसमें क्या है कि इसने टेक्स्ट एरिया को भी ऊपर जो है ना वो कर दिया है। तो हम लोग टेक्स्ट एरिया के बाद जो है ना एक इसके बाद हम लोग एक यहाँ पे बी आर का tag दे देते हैं। बी आर जैसा कि मैंने आपको बताया था लाइन ब्रेक के लिए यूज़ होता है। कंट्रोल एस से सेव किया, देखें अब ये हमारा टेक्स्ट एरिया जो है यहाँ पर से एक लाइन ब्रेक होके नीचे आ गया, और जो हमारा पी tag है, ये पी tag का कंटेंट है, ये इसके साथ चला गया, ठीक है, क्योंकि हमने इसको इनलाइन कर दिया है, हमने इसकी फंक्शनैलिटी को इनलाइन कर दिया है with the help of C S S. Okay, I hope so कि आपको inline tags, block level tags और उसके अलावा जो थे हमारे, उम, अ, सिंगल tag और पेयर tag, इन चारों की टाइप्स के बारे में समझ लग गई होगी। नेक्स्ट सेशन में आते हैं और हम लोग कुछ मज़ीद HTML को एक्सप्लोर करते हैं कि इसमें क्या-क्या है। हम लोग इसके डॉक्यूमेंट पे मज़ीद बहस करना बाकी है अभी, और इसका जो ऑब्जेक्ट मॉडल होता है उस पर बहस करना भी काफ़ी बाकी है, और फिर मेटा डाटा और दूसरी सारी चीज़ें, और हेड बॉडी को डिफ्रेंशिएट करना, और हेड बॉडी क्यों ज़रूरी है और हम लोग क्यों ये चीज़ें इस तरह से हायरार्की में लिखते हैं, एंड सो ऑन। तो अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो इसे सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। Thank you very much for watching this session. Stay tuned.